मान लो एग्जाम में आपके पास इस तरह का क्वेश्चन आता है कि three A ratio four B ratio two C दिया हुआ है और A ratio B ratio C निकालना है आपने, आपको, और वो भी कुछ सेकंड्स में। तो हम कैसे करेंगे, इसको कैसे सॉल्व करेंगे? बहुत इजी ट्रिक है, ध्यान से देखना है। आप क्या करना है, इन दोनों नंबर्स को आपस में मल्टीप्लाई करना है। ये आ जाएगा एट, ठीक है। इन फर्स्ट और लास्ट नंबर को मल्टीप्लाई करना है, ये आपके पास आ जाएगा मल्टीप्लाई करने के बाद सिक्स। अब इन दो नंबर्स को मल्टीप्लाई करना है, ये आपके पास आ जाएगा ट्वेल्व, ठीक है। फोर टू ज़ा एट, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व एंड थ्री टू ज़ा सिक्स, ये इस तरह से आ जाते हैं। अब हमें फाइंड आउट करनी है A ratio B ratio C, clear, यही फाइंड आउट करनी है। अब इसके बाद बहुत ध्यान से देखना है आपने, जो ये नंबर है जो लास्ट वाले दो डिजिट्स को मल्टीप्लाई करके आ रहा है वो आपने लिखना है सेंटर में, क्लियर। ये याद भी कैसे रखना है, आप ए की टर्न लिख रहे हो ना, ए के लिए नंबर लिख रहे हो ना, तो आपने ए वाले वाले नहीं लेना, मतलब बाकी दो को मल्टीप्लाई करने से जो आंसर आएगा वो लिखा हमने रेशियो। अब बी की टर्न है, ठीक है, तो बी वाले को मल्टीप्लाई किए बिना कौन सा नंबर आया, ये बी वाले को छोड़ के जब हमने फर्स्ट और लास्ट को मल्टीप्लाई किया वो आया सिक्स रेशियो। अब सी की टर्न है, सी को छोड़ के जो हमने मल्टीप्लाई किया है फर्स्ट और सेकंड को वो आया है ट्वेल्व। तो इस तरह से लिखेंगे, ठीक है। अब इसकी हमने टू के टेबल से अगर हम कटिंग करते हैं तो ये आ जाता है फोर, ये आता है थ्री और ये आता है सिक्स, और यही आंसर होएगा, ठीक है। एक और सम लेते हैं हम इस तरह से। अब इसकी रेशियो फाइंड आउट करनी है हमें A ratio B ratio C की। तो हम देखेंगे ए को छोड़ के बाकी दो नंबर्स कौन से हैं, बी और सी वाले, इसको मल्टीप्लाई कर दो, ये आ जाएगा ट्वेंटी फोर रेशियो। बी वाला नंबर को छोड़ के, बी वाले को छोड़ देना है आपने और फर्स्ट और लास्ट को मल्टीप्लाई करना है, ये आ जाएगा थर्टी। अब सी की टर्न है, सी वाले को छोड़ के बाकी दो नंबर्स को मल्टीप्लाई करना है, ये आना है ट्वेंटी। अब ये देख लेना कि किसी कॉमन टेबल में कटिंग तो नहीं होती है, टू के टेबल में कटिंग होती है, यहाँ पे आता है ट्वेल्व, यहाँ पे यहाँ पे आता है फिफ्टीन और यहाँ पे आता है टेन, ठीक है। अगेन किसी कॉमन टेबल में कटिंग तो नहीं होती है, नहीं होती है। टू के टेबल में इसकी कटिंग नहीं होएगी, ठीक है, और फाइव के टेबल में इसकी कटिंग नहीं होएगी, तो यही इस क्वेश्चन का आंसर होएगा।